हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कृष्ण और आज हम पेपर सोल्व करेंगे टीजीटी हिंदी का। टीजीटी हिंदी का पेपर देख लेते हैं जो केवीएस का एलडीसी का पेपर हुआ था। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा के विकास की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? आपको भाषा विकास का क्रम पता है। भाषा विकास में आप मैं आपको बता दें, सबसे पहले आती है प्राचीन संस्कृत यानी कि वैदिक संस्कृत, वो आती है 2000 से 800 ईस्वी पूर्व। 2000 से 800 ईसा पूर्व का जो समय होता है वो वैदिक संस्कृत का रहता है। उसके बाद लौकिक संस्कृत आती है पाँच आठ सौ से 500 तक, 800 से 500 तक जो आती है वो लौकिक संस्कृत आती है। फिर आपकी अपभ्रंश आती है, अपभ्रंश का यहाँ पर पाठ दिखा गया है, ये शौरसेनी है। और फिर उसके बाद पश्चिमी हिंदी। तो दूसरा ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ आते हैं, चिड़िया रस उंडेल कर गा लेती है। चिड़िया रस उंडेल कर गा लेती है, ये आपके पास सेंटेंस है। रेखांकित शब्द में आपको विशेषण बताना है, तो विशेषण बताना है उंडेल कर में। चिड़िया कैसे गा लेती है? उंडेल कर गा लेती है। गाना एक क्रिया है, गाना एक क्रिया है और क्रिया की विशेषता बता रहा है ये, तो कौन सा हो जाएगा? क्रिया विशेषण हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, निम्नलिखित में द्वंद्व समास नहीं है। इनमें चार ऑप्शंस हैं, आपको बताना है किसमें द्वंद्व समास नहीं है। ये तो साफ साफ दिख रहा है, तो साफ साफ ही इसमें है जिसमें द्वंद्व समास नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में एकार्थी शब्द कौन सा है? ये वही सेम सवाल जो पीजीटी हिंदी में आपसे पूछा गया था, वही सेम शब्द है। अहंकार जो है वो एकार्थी शब्द है और बाकी जो है उनके अलग अलग अर्थ हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्य के रेखांकित शब्द में कौन सा विशेषण है? एक और, तो विशेषण को अच्छे से ध्यान से पढ़ के जरूर जरूर जाइएगा। आपसे पूछा है वह लड़की दौड़ में प्रथम आई है और वह को रेखांकित किया गया है। वह लड़की, पर्टिकुलर उस लड़की की तरफ इशारा करके बताया गया कि वह लड़की दौड़ में प्रथम आई है। लड़की की विशेषता बता रही है वह, पर्टिकुलर उसका तरफ इंगित किया जा रहा है, और वह क्या है? वह सर्वनाम है। तो सर्वनाम जो है वो यहाँ पर किसका काम कर रहा है? विशेषण का भी काम कर रहा है। तो कौन सा विशेषण हो जाएगा? सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। ये आपको दिख रहा होगा, दूसरा ऑप्शन इसमें सार्वनामिक विशेषण का है, तो ये सही सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इससे आसान सवाल क्या पूछा जाएगा बताइए। देवनागरी अंकों की दृष्टि से कौन सा युग्म असंगत है? देवनागरी में आपको लिखना है। पहला वाला कितना है? 303, सही तो लिखा है। 686 भी ठीक लिखा है, 888 भी सही लिखा है, 529 नहीं है, ये 538 होता है। क्या होता है? 538 होता है। तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में विशेषण पदबंध वाला वाक्य कौन सा नहीं है? तो विशेषण पदबंध वाला वाक्य आपको छांटना है। देखिए, उस घर के कोने में बैठा हुआ आदमी जासूस है, उस आदमी की विशेषता बता रहा है कुछ ना कुछ, ये तो विशेषण पदबंध हो गया। वह बाजार की ओर आया होगा, ये क्या है? ये एक क्रिया है उसकी कि ये वह बाजार की ओर आया होगा, तो ये नहीं है, ये विशेषण पदबंध नहीं होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, उसका घोड़ा अत्यंत सुंदर, फुर्तीला, आज्ञाकारी है, ये घोड़े की सारी विशेषताएं हैं, तो ये भी पदबंध जो है विशेषण पदबंध हो जाएगा। तो एक ये दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका सही था, वह बाजार की ओर आया होगा, ये विशेषण पदबंध नहीं है। नेक्स्ट, कोमल गात मृदुल वसंत हरे हरे ये पात, ये वो कविता याद आ रही है ना आपको, हरे हरे ये पात डालियां कलियां कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूंगा निद्रित कलियों पर जगह एक प्रत्युष मनोहर, ये वही कविता है। तो उसकी भाषा की बात से पूछा गया सवाल ये है कि इनमें बताना है कि रेखांकित शब्द क्या है। देखिए कोमल गात, कोमल तो विशेषण हो गया, गात क्या है? विशेष्य हो गया, तो गात क्या है? विशेष्य। तो सारे के सारे विशेष्य हैं, पात विशेष्य है, वसंत विशेष्य है, वसंत कैसा? मृदुल है, तो मृदुल विशेषण हो जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चारण के कालमान के अनुसार स्वरों का भेद कौन सा है इसमें से? उच्चारण के कालमान के अनुसार आपको बताना है स्वरों का भेद कौन सा है। तो उच्चारण में क्या होता है, छोटा बड़ा देखते हैं ना, लघु गुरु, तो ये लघु गुरु जो है वो उच्चारण के आधार पर आ जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में तत्सम शब्द नहीं है, ये भी आपको दिख रहा है। अंगुष्ठ तो तत्सम है, इक्षु भी तत्सम है, कुपुत्र भी तत्सम है, आम जो है वो तद्भव शब्द है। आम कैसा शब्द है? तद्भव शब्द है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। निम्नलिखित में बाड़ा किस भाषा का शब्द है? बाड़ा, बाड़ा जो है मराठी भाषा का शब्द है। बाड़ा, बाड़ा जो है किस भाषा का शब्द है? मराठी भाषा का शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर यह बाड़ी होता तो, बाड़ी होता तो बांग्ला हो जाता, याद रखिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में व्यक्तिवाचक संज्ञा वाला शब्द कौन सा है? देखिए व्यक्तिवाचक होता है पर्टिकुलर एक आदमी की तरफ इशारा करना। काशी एक शहर का नाम है, तो यही व्यक्तिवाचक संज्ञा है। मनुष्य, पहाड़, नदी, ये जनरल सेंस में बात की गई है, तो ये जातिवाचक संज्ञा है। काशी जो है वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो इनमें से शुद्ध शब्द कौन सा नजर आ रहा है आपको? शुद्ध शब्द बिल्कुल आपको सही दिख रहा होगा, विसर्जन शुद्ध शब्द है। देखिए आशीर्वाद तो गलत हो गया, राष्ट्रीय भी गलत है, टर्मिनल भी गलत है, तो ये शुद्ध शब्द जो है विसर्जन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य कौन सा है? ये पूछा गया शुद्ध वाक्य कौन सा है। चलिए इसको देख लेते हैं। तो बहुत सी अलमारी में किताबें रखी हैं, ये तो गलत है। बहुत सी अलमारी में किताबें थोड़ी, अलमारी में बहुत सी किताबें, ऐसा होना चाहिए था। तुम चाहो तो सौ रुपये मुझसे ले सकते हो, ये भी गलत है।
यह निराला की पहली रचना है, तो ये सेंटेंस एकदम सही है, शुद्ध वाक्य है, बाकी सब गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ण और उसके उच्चारण स्थान की दृष्टि से असंगत युगम आपको बताना है, कौन सा असंगत जोड़ा है। च तालु होता है, इचु ऐसा नाम तालु, ये तो पता लग गया। रिटो रसना मूर्धा, ये ड जो है वो भी मूर्धन्य, मूर्धन्य होता है। फ जो है वो कंठ से नहीं बोला जाता, वो होठों से बोला जाता है। उपपदमानीय मोष्टम जो आता है, एक सूत्र भी होता है संस्कृत में, तो फ जो है वो कंठ से बोला जा नहीं बोला जाता, वो किससे बोला जाता है, होठों से बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में संधि की दृष्टि से असंगत युग्म आपको बताना है, इसमें असंगत युग्म कौन सा है संधि की दृष्टि से। कुशासन स्वर संधि है क्या? मुझे तो लगता है स्वर संधि ये है, कुश जमासन लग गई। अजंत धनुषटंकार निसंदेह, तो धनुषटंकार है वो स्वर संधि नहीं है, धनुषटंकार वो स्वर स्वर संधि नहीं है, बाकी सारी की सारी स्वर संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोहन ने अमरूद और अंगूर खाए। सोहन ने क्या खाए? अमरूद और अंगूर खाए। ये हमें क्या बता रहा है? ये हमें एक सूचना टाइप की दे रहा है, तो विधिवाचक वाक्य ही। कौन सा वाक्य है? विधिवाचक वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में तो तत्पुरुष समास नहीं है। तत्पुरुष समास इनमें से किसमें नहीं है? पद से च्युत पदच्युत, ऋण से मुक्त ऋण मुक्त, मंद बुद्धि, मंद बुद्धि जो है बुद्धि, मंद बुद्धि ये एक अलग आ, मतलब बनता है। तो मंद बुद्धि जो है वो कर्मधारय समास आ जाता है। तो मंद बुद्धि, बुद्धि की विशेषता बताई है कि कैसी है, मंद बुद्धि है, तो ये कर्मधारय समास आएगा, बाकी सब तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, निम्नलिखित में से फिर समास की दृष्टि से सही युग्म कौन सा नहीं है? फिर से समास का सवाल पूछ लिया गया है। हस्तलिखित, हाथ से लिखित तत्पुरुष समास हो गया। नीलकमल, नीलकमल जो है वो आपका कर्मधारय बन गया, नीला है जो कमल। युद्ध अक्षेत्र, युद्ध का क्षेत्र, ये तत्पुरुष समास होता है, तो ये बहुव्रीहि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। संज्ञा से विशेषण बनाने की दृष्टि से निम्नलिखित युगों में, युग्म में असंगत कौन सा है? संज्ञा शब्द आपको दिए गए होंगे, उनसे विशेषण जब आप बनाते हो उसमें से गलत कौन सा लिखा गया है ये आपको बताना है। तो नीति, नैतिक, ये तो सही होता है। नाटक, नाटकीयता, ये नहीं होता भाई, नाटक नाटकीयता नहीं होता, ये नाटकीय होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सुलोचना शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय का विकल्प सही कौन सा है? देखिए सुलोचना का जब आप करते हो तो सु तो उपसर्ग होता है, सु तो उपसर्ग हो गया, लोचन शब्द हो गया, लोचन क्या हो गया, शब्द हो गया, और आ इसमें प्रत्यय हो गया, आ इसमें क्या हो गया, प्रत्यय हो गया, तो सु उपसर्ग आ प्रत्यय, ये तीसरा ऑप्शन इसका एकदम करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, निम्नलिखित में से उच्चारण के अनुसार स्वरों के भेद कौन से हैं? उच्चारण के अनुसार स्वरों का भेद बताना है आपको, उच्चारण की दृष्टि से बताना है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन सानुनासिक और निनुनासिक, ये उच्चारण की तरफ से होते हैं, सानुनासिक और निनुनासिक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में मूल शब्द और उपसर्ग की दृष्टि से कौन सा असंगत है? कौन सा असंगत है इसमें यह बताना है उपसर्ग की दृष्टि से। तो इसमें देख लेते हैं, अनुचर, अनुचर तो सही है, अनुरूप ये भी सही है, अनुचित, अनुचित, अनुचित ये गलत है, अनुशासन, अनुशासन। तो तीसरा तेईसवां जो सवाल है वो अनुचित जो है वो असंगत है। अब ये पूछेंगे असंगत कैसे है, चलिए ये भी बता देते हैं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि असंगत कैसे है, तो ये देखिए ऊ और ऊ वैसे बड़ा ऊ बनता है, अनुचित नहीं होता, अनुचित होता है, ठीक है, अनुचित होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों लोकोक्तियों में अर्थ की दृष्टि से कौन सा सही नहीं है? मुहावरे और लोकोक्ति की दृष्टि से कौन सा सही नहीं है? भानुमति का पिटारा, जिसमें आवश्यकता की सभी चीजें हों। धावा बोलना आक्रमण करना होता है, धावा बोलना, यहाँ काम पर जाना है जो है ये गलत लिखा हुआ है। अगला शब्द, निम्नलिखित में तत्सव शब्द नहीं है। तद्भव शब्द कौन सा नहीं है? तद्भव शब्द इसमें से साफ दिख रहा है, सारे के सारे तद्भव है। क्षण जो है वो तत्सम शब्द है, क्षण संस्कृत भाषा का शब्द ये आ जाता है, तो ये सही हो जाएगा। पक्षी पर छीने ऐसे परे पर छीने वीर, तेरी बरछीने बरछीने है खलन के। तो ये तो बहुत आसान है, इसको तो बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं। कौन सा अलंकार है? ये यमक अलंकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो रो, रोना, हंसना, ये सब अकर्मक क्रियाएं होती हैं, तो माधवी हंसेगी, ये अकर्मक क्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, निम्नलिखित में पर्यायवाची शब्द की दृष्टि से असंगत आपको बताना है कौन सा है। पर्यायवाची वाजी जो होता है, वाजी घोड़ा होता है, जबकि यहाँ सिंह बताया गया है, तो व्याघ्र केसरी वाजी ये जोड़ा गलत है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में असंगत युग्म फिर बताना है। बुंदेली, बुंदेलखंड की भाषा है ये, तो बुंदेली में बताया है कि कौन सी भाषा है, पश्चिमी हिंदी, ये तो सही है। बघेली भी सही है, अवधी बघेली छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी की होती है। कुमाऊनी ये पहाड़ की भाषा है। बांगरू जो है राजस्थानी नहीं है, बांगरू हरियाणवी है, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में सही कथन कौन सा है? सही कथन आपको बताना है। भाषा की कोई व्यवस्था नहीं होती, भाषा की तो व्यवस्था होती है, हर भाषा के अपने नियम होते हैं, जबकि यहाँ कहा नहीं होते। तो नेक्स्ट, भाषा की सार्थक इकाई क्या है? वाक्य है। मातृभाषा अपने परिवेश से नहीं सीखी जाती, सीखी जाती है। तो भाषा की सार्थक इकाई क्या है? वाक्य है। ये सवाल, ये ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा।
तुम भी वहां से घर जाओगे, बलाघात वा-, वाला स्वरूप आपको बताना है, यानी कि निपात जिसको बोलते हैं किस्म से। तुम भी वहां से घर जाओगे, तो भी शब्द यहां पर दिख रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विलोमार्थी शब्द की दृष्टि से असंगत कौन सा है? अवनति, उन्नति, ज्योति प्रकाश, निर्बल सबल, ध्वंस निर्माण। तो यहां पर आपको देखना है ज्योति जो होती है उसका प्रकाश।